हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कुर्बान और आप देख रहे हैं डी Ev Tech. यह है TIGOR EV और कस्टमर का कंप्लेन है कि Dicky nahi kholta hain, मतलब ये Dicky का जो एक्सुएटर है ये काम नहीं कर रहा है। तो आज हम लोग देखेंगे ये Dicky एक्सुएटर काम क्यों नहीं करता है, इसमें प्रॉब्लम क्या है। ये Dicky एक्सुएटर का प्रॉब्लम है या फिर फ्यूज़ में प्रॉब्लम है या फिर कुछ वायरिंग पे प्रॉब्लम है, तो उसको हम लोग चेक करेंगे। सबसे पहले सबसे पहले मैंने इसको डीटीसी चेक किया। डीटीसी में कोई भी कोड नहीं है इसके रिलेटेड, तो अगर डीटीसी नहीं है तो हमें इसको मैनुअली चेक करना होगा। तो यहाँ पे जो बटन दिख रहा है Dicky का open बटन, इस बटन से भी काम नहीं कर रहा है, इस बटन से भी काम नहीं कर रहा है और पीछे का जो माइक्रो स्विच है उससे भी काम नहीं करता है। तो कोड तो है नहीं इसमें कुछ भी, तो हम लोग मैनुअली चेक करेंगे। मैनुअली चेक कैसे करेंगे, वहाँ पे जो कनेक्टर है इस कनेक्टर को हम लोग जो तीन वायर है इसको हम लोग वायरिंग डायग्राम चेक करेंगे। डायग्राम में कहाँ कहाँ पे गया है, किसके साथ कनेक्शन है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग काम करेंगे। ये जो एक्सुएटर है इस एक्सुएटर में जो कनेक्टर लगता है इस कनेक्टर को हम लोग चेक करेंगे। इस कनेक्टर में थ्री वायर है और जो पहला है पावर पॉइंट जो पावर सप्लाई का है, दूसरा है यहाँ पे जो ग्राउंड जो राइट साइड का है पीछे पिलर है नीचे का, इस पिलर से ग्राउंड होता है तो ग्राउंड पॉइंट, तीसरा होगा बीसीएम से सिग्नल। तो तीन ही वायर होगा, तो इस सिग्नल वायर, पावर वायर और एक है ग्राउंड वायर। इस ग्राउंड वायर में प्रॉब्लम था, दो वायर का मैंने कंटिन्यूटी चेक किया, दोनों वायर में कंटिन्यूटी और रेजिस्टेंस बराबर आ रहा था, लेकिन ग्राउंड पॉइंट जो है ग्राउंड पॉइंट में कंटिन्यूटी आ रहा था लेकिन उसका रेजिस्टेंस बहुत ही ज़्यादा था, तो इसलिए मुझे डाउट हुआ। उसके बाद मैंने वायर को खोला, open किया। open करने के बाद मैंने चेक करते हुए टाइम यहाँ पे मैंने open सर्किट मिला मुझे, क्योंकि मैंने खींचा, खींचने के बाद ये निकल आया। इसका मतलब है कि ये वायर टूटा हुआ था, जस्ट हल्का सा लगा हुआ था, इसलिए कभी कभार काम करता था, कभी कभार इसमें काम नहीं कर रहा था। जो ये जब ये वायर टच होता रहा दोनों इन से, तब शायद ये काम करने लगता था। अब जब ये मतलब open हो जाता था फिर से काम करना बंद हो जाता था। तो इसीलिए जब भी आप वायर को चेक करते हैं कंटिन्यूटी के साथ साथ इसको रेजिस्टेंस और शॉर्ट टू ग्राउंड और शॉर्ट टू वोल्टेज चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। कस्टमर जब गाड़ी लेके आया था उस टाइम ये काम नहीं कर रहा था। उसके बाद जब हम लोगों ने एक्सुएटर खोला, एक्सुएटर खोलने के बाद आ, खोल के फिर से जब लगाया उसके बाद काम करने लगा, तब तो हमें डाउट हुआ कि ये एक्सुएटर खोल के लगाने के बाद क्यों काम कर रहा है, क्योंकि हम लोगों ने Dicky खोला था, Dicky खोल के वायर को थोड़ा खींचा था, तो हो सकता है उस टाइम ये हो गया था। बाहर से देखने से ये वायर बिल्कुल ही सही था, कोई भी डैमेज नहीं था, कोई भी स्क्रैच नहीं था, इसलिए हम लोग ने रेजिस्टेंस चेक किया। रेजिस्टेंस चेक करने के बाद ही हमें प्रॉब्लम को पता चला।